हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम FDMA के बारे में डिस्कस करेंगे। FDMA का मतलब क्या है? Frequency division multiple access. Frequency division multiple access. यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को डिवाइड करके उसको मल्टीपल एक्सेस किया जाता है, ठीक है। क्या मतलब हुआ कि अलग-अलग फ्रीक्वेंसी यहाँ पे बना दी जाती हैं और उसको फिर शेयर किया जाता है, मल्टीपल एक्सेस किया जाता है, ठीक है। तो क्या होता है इसमें, हम वन बाय वन देखते हैं। इसमें प्रत्येक स्टेशन को डेटा भेजने के लिए एक बैंड एलोकेट किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बैंड एक नया वर्ड आया है, तो बैंड का मतलब क्या है कि आपको एक प्रॉपर चैनल दे दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आपको एक क्राइटेरिया दे दिया जाएगा कि आपको इतना चीज़ ये यूज करना है। जैसे फ्रीक्वेंसी यहाँ पे डिवाइड कर दी जाती है, तो फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे क्या बोलते हैं, बैंड। तो इसमें प्रत्येक स्टेशन को डेटा भेजने के लिए एक बैंड एलोकेट किया जाता है, ठीक है। प्रत्येक बैंड हमेशा एक स्टेशन के लिए रिजर्व होता है। अब देखिए इसमें स्टेशन या नोड को मैंने क्या बोला था, कैंडिडेट बोलते हैं कि भैया अगर आपको डेटा कोई किसी ने दिया कि फाइव जी बी डेटा है तो उसको कैसे पार्टीशन में बांटना है, तो हर एक कैंडिडेट को जो डेटा दिया जा रहा है वो बैंड के थ्रू दिया जाएगा और वो अलग-अलग कैंडिडेट को अलग-अलग रिजर्व रहेगा। तो इस तरह से आप क्या बोल सकते हैं कि प्रत्येक बैंड हमेशा एक स्टेशन के लिए रिजर्व रहता है, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें अभी आपको मैं पूरा क्लियर कर दूंगा, आगे आने वाले वीडियो में पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि सभी स्टेशन को हम जब डेटा भेजते हैं तो एक बैंड एलोकेट कर देते हैं, ठीक है। बैंड का मतलब क्या है, आप बैंड का मतलब ये समझ सकते हैं कि एक पार्ट डिसाइड कर देते हैं कि इतना पार्ट तुमको जाएगा, इतना पार्ट तुम लोगे भैया, ये सब का अलग-अलग डिवाइड कर देते हैं फ्रीक्वेंसी के हिसाब से, उसको बैंड बोलते हैं, ठीक है। प्रत्येक स्टेशन भी ट्रांसमीटर फ्रीक्वेंसी सीमित रखने के लिए एक बैंड पास फिल्टर का यूज करता है। अब होता क्या है, देखिए बहुत सारे बैंड बना दिए जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे बैंड जब डिवाइड कर दिए जाते हैं या बहुत सारी फ्रीक्वेंसी का जब डिवीज़न होता है तो आपस में फ्रीक्वेंसी जो ट्रांसमिट हो रही हैं उनमें कोई प्रॉब्लम ना आ जाए तो उसके लिए बैंड पास फिल्टर होता है। अब फिल्टर क्या होता है भैया, फिल्टर जैसे मान लीजिए अगर हम नॉर्मल बात करें तो हम पानी का जो फिल्टर यूज करते हैं, वाटर प्योरीफाई जिसको बोलते हैं, उसमें भी फिल्टर होता है, हमको एक्यूरेट शुद्ध पानी मिलता है। इसी तरह से हमारी जो बैंड है वो आपस में मिक्सअप ना हो पाए, उसके लिए हम बैंड पास फिल्टर लगा देते हैं, ठीक है। तो ये FDMA का ये इंट्रोडक्शन है, ठीक है। FDMA की हम कुछ और पार्ट देखेंगे जिससे आपको पूरा सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Okay, thank you.